नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि एक protest चल रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि अहीर रेजिमेंट बनाया जाए। अहीर रेजिमेंट किसमें बनाया जाए? Indian Army के अंदर। जैसे कि आपने सुना है ना, जाट रेजिमेंट होता है, एक sikh regiment है, एक rajput regiment है, dogra regiment है, तो ऐसे ही जो है एक अहीर नाम से एक रेजिमेंट बनाया जाए। तो इसकी मांग क्यों हो रही है, तो ये आज हम जो है वो इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देता हूं कि पीडीएफ जो है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ मिल जाएगी आपको। क्लियर? तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे कि एक protest चल रहा है, protest में डिमांड की जा रही है कि अहीर रेजिमेंट जो है वो Indian Army के अंदर बनाया जाए। कि भाई एक कम्युनिटी है अहीर, जो Yadav Community है उसी से बिलोंग करती है अहीर। तो कहा जा रहा है कि जैसे एक जाट रेजिमेंट है, sikh regiment है, या फिर rajput regiment है, मद्रास रेजिमेंट है, तो ऐसे ही जो है एक रेजिमेंट बनाया जाए अहीर नाम से, ताकि पहचान मिले अहीर को भी Indian Army के अंदर। ऐसा नहीं है कि अहीर की कोई एंट्री जो है वो बैन है Indian Army में, ऐसा कुछ नहीं है। या फिर ऐसा भी नहीं है कि आप सोचो कि क्या यहाँ पर कोई रिजर्वेशन की मांग की जा रही है, कोई आरक्षण की मांग की जा रही है, बिल्कुल भी नहीं। यहाँ पर कोई भी आरक्षण, कोई भी रिजर्वेशन, ऐसा कुछ भी नहीं मांगा जा रहा। बस Ahir community के द्वारा ये बात बोली गई है कि बस हमारा जो नाम है उसको एक पहचान मिल जाए Indian Army में, जैसे कि बाकी की रेजिमेंट बनी हुई है, एक ऐसे ही हमारी भी एक रेजिमेंट बन जाए Indian Army में। क्लियर? और ये जो धरना प्रदर्शन है वो किया जा रहा है Sanyukt Ahir Regiment Morcha के द्वारा। क्लियर? जो साउथ Haryana के जो लीडर हैं वो इसको यहाँ पर लीड कर रहे हैं। क्लियर? अब यहाँ पर जो ये संयुक्त मोर्चा रेजिमेंट है, Sanyukt Ahir Regiment Morcha है, जो ये इस trust की स्थापना की गई थी, रजिस्टर किया गया था इसको 2021 में। और वैसे एक बार 2018 में protest हुआ भी था, 9 दिन तक hunger strike यानी कि भूख हड़ताल की गई थी, लेकिन जो राजनेता आए उन्होंने तसल्ली दिया, मतलब कि कहा कि भाई ठीक है हम बनवा देंगे, तो एक आश्वासन दिया गया था और उस आश्वासन के दौर पर वो 9 दिन के धरना जो था वो मतलब कि भूख हड़ताल थी उसको खत्म कर दिया गया था। लेकिन अब बोला जा रहा है कि अनिश्चितकालीन तक जो है वो धरना चलेगा जब तक मांग को मान नहीं लिया जाता। अभी आपको बताएंगे कि क्यों ऐसा मांग मा, की जो मांग की जा रही है। तो आपको बता दें कि देखिए अहीर रेजिमेंट या जो मांग की जा रही है वो इसलिए की जा रही है कि जो Indian Army है, Indian Army के अंदर अहीर का एक बहुत बड़ा, अहीर जो जो कम्युनिटी है उनका बहुत बड़ा एक योगदान रहा है। जैसे कि 1962 के अंदर युद्ध हुआ था Indo China war, तो Indo China war में एक बैटल ऑफ रेजांगला है, रेजांगला, जिसके अंदर 120 भारतीय जवान जो थे वो शहीद हो गए थे। उस 120 शहीद में से 114 जो जवान जो थे वो अहीर थे। तो कहा जा रहा है कि हमारा तो योगदान है ना, हमारा योगदान रहा। जैसे कि आप सिख, गोरखा, जाट, गढ़वाल, राजपूत, ये अगर रेजिमेंट है तो हमारा क्यों नहीं रेजिमेंट हो सकता। अब आपको ये जो तरीका जो यहाँ पर बोला गया है, एमपी के जो protest किया जा रहा है, इसको एक तरीके से आपको पॉजिटिव वे में से पॉजिटिव वे में लेना चाहिए। मैंने तो इसको पॉजिटिव वे में लिया क्योंकि यहाँ पर कोई मांग ये नहीं हो रही कि हमें आरक्षण दे दो। एक तरीके से कह रहे हैं कि हमने हमारी मातृभूमि के लिए, हमारे देश के लिए, भारत के लिए हमने योगदान दिया है, तो बस हमें एक पहचान दे दो। तो यहाँ पर उस पहचान की बात हो रही है और इसमें ऐसा कुछ बवाल वाली बात नहीं है। और मुझे कहीं ना कहीं पॉजिटिव चीज़ लगती है कि, कि हाँ, एक जो कम्युनिटी है उसने दिल और जान से देश की सेवा की, बस वो ये चाहते हैं कि हमारा एक रेजिमेंट बन जाए। तो इसको एक पॉजिटिव वे में लेके चलना, क्लियर यहाँ पर। अब यहाँ एक आपको बता दें कि जैसे कि प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड होता है, तो वहां पर प्रेसिडेंट बॉडीगार्ड में से जो बॉडीगार्ड लिए जाते हैं वो राजपूत, जाट और sikh regiment में से ही आते हैं। और एक चीज ध्यान रखना, यहाँ पर अगर राजपूत, जाट और sikh regiment लिखे हैं तो यहाँ पर ऐसा नहीं है कि सिर्फ राजपूत रेजिमेंट में तो सिर्फ राजपूत ही जाएंगे या जाट रेजिमेंट में सिर्फ जाट ही जाएंगे या sikh regiment में सिर्फ सिख ही जाएंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पर कोई भी जाति का जो है व्यक्ति जा सकता है, अपनी सेवा दे सकता है, बस लिया यहाँ से जाता है। रेजिमेंट है, नाम है रेजिमेंट का, लेकिन यहाँ पर जाते हैं हर कम्युनिटी से हैं, चाहे वो ब्राह्मण हो, चाहे वो सिख हो या फिर मुस्लिम हो या फिर वो बनिया हो, कोई भी कम्युनिटी से जो यहाँ पर जा सकते हैं। ओके, अब यहाँ पर जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि तेरह कुमाऊं रेजिमेंट के 120 वही वीर अहीरों ने 1300 चीनी सैनिकों को मार गिराया था, जिसमें से 120 में से 114 अहीर जवानों ने अपनी शहादत दी थी। क्लियर। अब आगे चलते हैं। अहीर के बारे में आपको छोटी मोटी इन्फॉर्मेशन बता दें कि देखिए अहीर जो कम्युनिटी है वो Yadav Community से बिलोंग करती है, आप ऐसे समझ सकते हैं। और जो इनका ऑक्यूपेशन है अहीर का, वो कैटल हर्डिंग, मतलब कि पशु पशुपालन में, एग्रीकल्चर यानी खेती बाड़ी में इनका आपको देखने को मिलेगा जो ऑक्यूपेशन है। और अहीर जो है वो पाए जो तो पूरे भारत के अंदर ही पाए जाते हैं, लेकिन मेनली आपको ये नॉर्थ एरिया के अंदर आपको दिखेंगे। और यहाँ पर आपको दिखेगा रेजिमेंट, यहाँ पर जैसे कि sikh regiment हो गया, rajput regiment हो गया, dogra regiment हो गया, राजपूताना राइफल्स हो गया, ऐसे ही जाट रेजिमेंट हो गया, ब्रिगेड ऑफ गार्ड्स हो गए। तो यहाँ पर जो है बहुत सारे रेजिमेंट भी हैं। अब एक छोटी सी आपको हिस्ट्री में बता देता हूँ कि ये जो रेजिमेंट बने हुए हैं ना, Sikh regiment, Rajput regiment, Dogra regiment, Jat regiment, Madras regiment, ये एक्चुअल में बने कब थे? तो जब भारत आजाद हुआ ना 1947 के बाद, तो 1947 के बाद भारत में कोई भी जाति के ऊपर आधारित रेजिमेंट बनी नहीं है। ये कब बनी है? ये भारत में आजाद होने से पहले जो है वो रेजिमेंट बनी थी। जैसे sikh regiment की बात करूं तो देखो, सिख साम्राज्य से अंग्रेजों ने तीन लड़ाइयां लड़ी थी और उन तीन लड़ाइयों में अंग्रेजों ने अंग्रेजों ने सिखों के पराक्रम को पहचान लिया था कि यार ये बहुत लड़ाके हैं, इनको अपनी सेना के अंदर जो है वो शामिल किया जाए बजाय कि इनके लड़ने से। तो sikh regiment जो है इसकी स्थापना एक अगस्त, एक अगस्त, एक अगस्त 1846 में कर दी जाती है। तो 1846 के अंदर sikh regiment की यहाँ पर स्थापना होती है। और rajput regiment की अगर मैं बात करूं तो देखिए rajput regiment जो है वो 1778 के अंदर, 1778 के अंदर क्या है, कानपुर में एक इकतीस, थर्टी वन बंगाल नेटिव इन्फेंट्री थी और नेटिव, उसमें उसको रेज किया गया था, उसको बनाया गया था नाइनटीन, सेवनटीन सेवेंटी एट के अंदर। और उसके कैप्टन हुआ करते थे कैप्टन मशराक। और यहाँ पर कैप्टन मशराक के बाद आए सैमुअल किलपैट्रिक। सैमुअल किलपैट्रिक ने यहाँ पर थर्टी वन बंगाल, इन नेटिव इन्फेंट्री को संभाला और यहाँ पर किलपैट्रिक रेजिमेंट कहा जाने लगा। और इसी को ही जो बाद में है आगे चलकर rajput regiment के नाम से पुकारा जाने लगा। एटीन, एटीन ट्वेंटी फाइव तक आते आते, 1825 तक आते आते क्या हुआ था, rajput regiment के आप जानते हैं ना, 1 2 4 5 राजपूत के रेजिमेंट के नाम से ये जानने जाने लगे 1825 तक। क्लियर हुआ। या फिर अगर मैं आपको बात करूं तो देखो जाट रेजिमेंट है सत्रह सौ पचानवे में बनाई गई थी, dogra regiment है अठारह सौ सतहत्तर, एटीन सेवेंटी सेवन के अंदर बनाई गई थी, मद्रास रेजिमेंट है 1750 के अंदर बनाई गई थी। तो आप ये जो देख रहे हो ना, ये सारे जो हैं वो, अ, भारत के आजाद होने से पहले बनाए गए थे। एक तरीके से ब्रिटिश, अ, जो थे उन्होंने अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग जो है वो आर्मी का गठन किया था। जाति के आधार पर उन्होंने, अ, आर्मी का गठन मतलब कि कहें कि रेजिमेंट बनाने प्रारंभ किया था। अब एक सवाल उठता है कि, कि भारत के पहले थे, अब उनको क्यों नहीं खत्म किया जा रहा कि भाई आज की डेट में तो सब इक्वल हैं, जाति के आधार पर क्यों वहां पर रेजिमेंट रखी गई है। तो इसके आर्ग्यू में एक, इसके काउंटर में एक जवाब जो आता है वो ये आता है कि, कि ये जहां पर भारत जब आज़ाद हुआ था तो उस वक्त बहुत सारे लोगों को ये उम्मीदें थी कि भारत ना बहुत हिस्सों में टूटेगा क्योंकि यहाँ बहुत सारी विविधताएं हैं और उस वक्त आर्मी को बहुत अच्छे से संभालना था। तो एक फैसला वहाँ ये किया गया कि जो इतिहास में अब तक बना हुआ है उसको वैसे ही चलने दिया जाएगा और इसलिए Jat regiment, Sikh regiment, Dogra regiment इनको यहाँ पर चलने दिया गया, कोई भी इनमें फेरबदल नहीं किया गया। ऐसा नहीं है जैसे मैंने पहले बताया कि कोई भी ऐसे जैसे जाट के अंदर जाट ही नहीं जाएगा, सिख के अंदर सिख नहीं, बल्कि सारी कम्युनिटी के जो लोग हैं वो इनके अंदर या फिर कास्ट के जो लोग हैं वो इनके अंदर जा सकते हैं और अपनी सेवाएं दे सकते हैं। अब अहीर लोगों का बस ये कहना है कि हमें एक, हमारी एक रेजिमेंट दे दो, हमें भी एक पहचान दे दो, क्योंकि हमारा भी एक योगदान है। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आई, आ गई होंगी। और इस वीडियो की पीडीएफ मैं आप लोगों को फिर से बता देता हूं कि पीडीएफ के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिल जाएगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ को। वीडियो पसंद आई है तो थोड़ा बहुत योगदान हमें भी कर सकते हैं, लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं भैया वीडियो को भी एज वेल एज चैनल को भी, मतलब सबको ही शेयर कर दीजिए, आपका भला होगा। <laughs> ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you for watching.